Hey guys, welcome to OptinX Crypto Daily. और बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट इसलिए क्योंकि मुझे आप लोगों को बताना है PUPS कैसे बाय करना है और इसके दौरान क्या गलतियां आप लोग कर सकते हो। एक बहुत ही बड़ी गलती एक सब्सक्राइबर, एक क्लाइंट, एक दोस्त ने की है, तो उसके रिलेटेड मैं आप लोगों को अवेयर कराना चाहता हूँ और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके लिए साबित हो सकती है क्योंकि आगे चल के आप भी यार इसमें आओगे, आप भी क्रिप्टो में आओगे, आप भी डेक्स कॉइन्स वगैरह ढूंढोगे, ठीक है। तो मैं ऑल्ट्स की बात तो करूंगा ही, एंड तक बने रहना। जो लोग में बिल्कुल भी जानने की, एजुकेट होने की रुचि है वो इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि मुझे पता है मेजॉरिटी ऑफ लोग इस वीडियो को डंप कर देंगे, पॉज करके निकल जाएंगे जब मैं PUPS की बात बताना स्टार्ट करूंगा, ठीक है। लेकिन बहुत ज़रूरी हो सकती है ऑल्ट्स की अपडेट तो मैं आपको दूंगा ही। जब ये ऑल्ट्स की अपडेट आए, जिनको ऑल्ट्स की अपडेट सिर्फ देखनी है वो आगे कर लें, ठीक है। टू एक्स स्पीड करके इस वीडियो को आगे कर लें और मैं ऑल्ट्स की बात तब करूँगा। पहले मैं आप लोग को PUPS के रिलेटेड गलती बता दूँ क्या करते हैं। PUPS गिर गया है, सिंपल सी बात है, पहला बाउंस था, यहाँ रेजिस्टेंस है, गोल्डन पॉकेट का रेजिस्टेंस है, वहां से गिर गया। क्या मेरा स्टैंड चेंज हुआ है PUPS को लेके? नहीं, प्रोबेबली नहीं। मुझे लगता है ये बुल, बुल, बुल रन का बिलियन डॉलर कैप का कॉइन है और ये आराम से वहाँ तक जाएगा। अभी क्या कर रहा है, एयर ड्रॉप सेलिंग हो रही है, बहुत से लोग अर्ली जो है इसको लेके बैठे थे। अगर आपको मैं मूव दिखा दूं, इसमें मूव आया था अराउंड फाइव डॉलर, सेवन डॉलर, eight dollar, फिर दूसरों को बाइंग मिली, यहाँ पे ऊपर विक गई थी, विक गई थी ऑलमोस्ट डेढ़ सौ, एक सौ पैंतालीस तक, वहाँ से मार, वहाँ से दोबारा PUPS गिरा था, गिर के अराउंड उन्नीस सत्रह आ गया था। तो कहीं ना कहीं एक बार PUPS जो है, उस दिन की बात सोचो जब ये डंप हुआ था, ये ड्रॉप सेलिंग, तब ये ऑलमोस्ट गिर गया था नाइन्टी परसेंट। दोबारा से ऊपर उठा, धीरे धीरे उठा, which is a healthy movement. उसके बाद फिर नाइन्टी परसेंट गिर चुका है टॉप से। टॉप की बात कर रहा हूँ, मैंने किसी को टॉप नहीं दिलाया, मुझे जहाँ तक याद है मैंने पहली PUPS की बाइंग आप लोगों को कराई है बाईस से तीस के अराउंड, आप जाके पुरानी वीडियोज़ और जगह देख सकते हो। उसके बाद मैंने आप लोगों को ये बोला, जिन लोगों को ले, लेट बुल रन के लिए रखना है उसको कहीं भी ले सकते हैं, उसको एक्यूमुलेट कर सकते हैं एज लॉन्ग एज ये पचास के नीचे आपको मिल रहा है सस्ते में, ठीक है, आप ले सकते हो। जिन्हों को अर्ली मैंने दिलाया है वो यहाँ कहीं पर लेके बैठे हैं चौबीस बाईस, अभी ऑफकोर्स लॉस में, लेकिन मेरे ख्याल से इसको होल्ड करना एक बेटर डील हो सकती है। मैं ये नहीं कह रहा आप बाय करो, वो फाइनेंशियल डिसीजन आपका ही होगा ओवरऑल। लेकिन अब बात कर लेते हैं इसको लेना कैसे, जो गलती लोग कर रहे हैं। सबसे पहले इसको बाय करने के लिए आप जाओ कॉइन मार्केट कैप में, वहां जाके सर्च ऑप्शन में PUPS डालो, ठीक है। ये कॉइन मार्केट कैप है, यहाँ सर्च पे गए और आपने PUPS डाला, ठीक है। PUPS ऑर्डिनल्स जो आता है टॉप पे आ रहा है, वो आपका PUPS ऑर्डिनल्स होगा। आपका, आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा जिसका प्राइस काफ़ी वेरी कर रहा होगा डेक्स टूल से, तो उसकी चिंता मत करना। वो एक्चुअल में एक लो कैप टोकन है जिसकी मार्केट्स अलग अलग हैं। देखो कहीं पे सत्रह चल रहा है, कहीं पे चौदह चल रहा है, कहीं पे सोलह चल रहा है, इक्कीस भी चल रहा है कहीं पे। तो इस तरह की मार्केट लिक्विडिटी के ऊपर होता है, इसलिए अलग अलग चल रहा है। अब मैं समझाता हूँ लोग गलती क्या करते हैं। जब आप नीचे आओगे साइड में तो आपको कॉन्ट्रैक्ट दिखेगा, बी आर सी ट्वेंटी का ये कॉन्ट्रैक्ट है, बट चूंकि हम सोलाना पे बाय करें तो हमें सोलाना पे बाय करना है। हम वेबसाइट पे क्लिक करेंगे, हमारी जो वेबसाइट है देख लेना, वेबसाइट का यू आर एल क्या है, यू आर एल आपका क्या होगा, तो जो आपका यूआरएल होगा उसको चेक कर लेना, W W W dot pups token dot com करके होगा। PUPS को लेना बता रहा हूँ, लेकिन कोई और कॉइन लेना हो तो वो भी ऐसे ही लेना, ऑफिशियल जगह पे जाना। और ऑफिशियल कहाँ मिलेगा? कॉइन मार्केट कैप पर। वहाँ पे आपको अगर वेबसाइट की लिंक मिल जाती है, ट्विटर की लिंक मिलती है, वहाँ पे जाओ। वहाँ पे जाने के बाद आपके सामने ऐसी वेबसाइट खुलेगी। वेबसाइट में कहीं ना कहीं आपको लोगो मिल जाएगा डेक्स स्क्रीनर या फिर डेक्स टूल का। यहाँ पर आपको देखो कई जगह मिल रही है जहाँ पे ले सकते हो। यहाँ डेक्स टूल का आइकन बना है। डेक्स टूल पर जब मैं क्लिक करूँगा तो मेरे सामने कुछ इस तरीके का पेज खुलेगा। ये एक्चुअल पेज होता है जहाँ पे दुनिया के सारे कॉइन्स की लिस्टिंग होती है। डेक्स टूल ज़्यादा अच्छा होता है इससे कॉइन मार्केट कैप पे, क्योंकि इस पे लिस्ट कराने के लिए लोगों को पैसा देना पड़ता है और यहाँ पर हर तरह का कॉइन जो बना होता है मार्केट में वो यहाँ पर लिस्टेड होता है, ठीक। और इसकी बात करूँ खास क्या है, यहाँ पर आपको कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस मिलता है। ये PUPS के सामने जो लिखा हुआ है कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस है। अब आप कहोगे भाई ये नहीं समझ में आ रहा, तो आप यहाँ पे आइकन्स देखोगे, व्यू कॉन्ट्रैक्ट, वेब, ट्विटर, सारी लिंक मिल जा रही है, ठीक है। मैं अगर व्यू कॉन्ट्रैक्ट पे क्लिक करूँ तो सोल स्कैन का पेज खुलता है, इस तरीके का पेज होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैं कंफर्म कैसे करूँ कि जो PUPS मैं खरीद रहा हूँ वो कोई हैक या स्कैम वाला नहीं है। उसकी सप्लाई देखो क्या यहाँ से मैच कर रही है, यहाँ पर जितनी सप्लाई ली है, यहाँ पे मैक्स सप्लाई सेवन मिलियन की दी है, ठीक है। और यहाँ पर सप्लाई कितनी दे रहे हैं, यहाँ पर अराउंड अराउंड दिखा रहे हैं 2.3 मिलियन की। अच्छा, इन दोनों में डिफरेंस क्यों आ रहा है? कहीं ना कहीं इसलिए डिफरेंस आ रहा है क्योंकि यहाँ पर जो सप्लाई दी है 7 मिलियन की, ये एक्चुअली टोटल सप्लाई है, क्योंकि PUPS जो है कहीं कुछ सोल पे है कुछ बीआरसी पे, इसलिए इन दोनों की सप्लाई में डिफरेंस आ रहा है। तो सप्लाई से आप ये नहीं देख सकते, आप ये देख सकते हो चौबीस हज़ार होल्डर्स हैं, ठीक है। वेबसाइट का लोगो है, आप ये देख सकते हो कि इसकी बाइंग किस तरह से हो रही है, आप देख सकते हो, ठीक है। आपको अगर चेक करना है तो जो ऑफिशियल आपका ये जो यहाँ पर टोकन एड्रेस लिखा हुआ है, ये pups eight Z F C W Z R G करके लिखा हुआ है, इसके आगे कॉपी टू क्लिपबोर्ड आ रहा है, इसे आप कॉपी करके रख सकते हो। यही मेन टोकन एड्रेस होता है जो आपको यहाँ पे भी मिल जाता है PUPS के बगल में, ठीक है। या फिर आपको यही टोकन एड्रेस यहाँ पे भी जनरली मिल जाएगा, लेकिन यहाँ इसलिए नहीं मिल रहा क्योंकि यहाँ पे ये असली टोकन बी आर सी ट्वेंटी की चेन पे अवेलेबल है, सोलाना पे नहीं। तो सोलाना पे बाय करने के लिए आपको अलग लेना पड़ेगा और वो अलग इन्होंने खुद के अपने ट्विटर अकाउंट पे भी मेंशन कर रखा है। अगर आप PUPS के ऑफिशियल जाओगे तो यहाँ पर एक ट्वीट आया था जो इससे पहले जो पिंड था उसमें यहाँ पर उन्होंने डाल के रखा हुआ था। आप चाहो तो हाईलाइट्स में भी देखना, वहाँ पर भी कहीं इन्होंने डाला होगा। यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर ये देखो सोलाना का सीए डाला हुआ है PUPS एट जेड, तो ये ऑफिशियल अकाउंट है PUPS का जिसमें चालीस हज़ार फॉलोअर हैं। यहाँ पर देखो PUPS का कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस पड़ा है, यही कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस एग्जैक्टली यहाँ पर लिखा हुआ है, तो ये कॉपी कर सकते हो। फिर आपको लेना कैसे बता देता हूँ। रेडियम स्वैप पे जाओगे, रेडियम स्वैप आपको पता ही है क्या होता है। Raydium swap, raydium dot I O slash swap, ये सोलाना का डेस्क है। यहाँ पर आप जब अपनी वॉलेट कनेक्ट कर लोगे इस तरह से फैंटम वॉलेट, जब भी उसमें सोलाना भेज दोगे तो सोलाना यहाँ ऊपर लिखोगे, नीचे जो है जिस टोकन को बाय करना है यहाँ पे पेस्ट करोगे अपना वो कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस जो तुमने कॉपी किया था, ठीक है। उसको पेस्ट करने के बाद देखो आपके सामने एक ही PUPS आ रहा है, इसको सेलेक्ट कर लो, ठीक है। यही वो PUPS है जो आपको बाय करना है। अब इसके अलावा कोई भी PUPS यहाँ पर मान लो आपने सिर्फ सर्च कर दिया जाके, तो आपको कई तरह के फेक PUPS, स्कैम फम्प्स, PUPS जो होते हैं वो यहाँ पर दिख जाते हैं, जिसकी वजह से आपको दिक्कत होती है। इसलिए मैं कह रहा था कि इसको करते समय बहुत सावधानी रखनी होती है। अब मान लो मैं वन सोल रखता हूँ, एक सोल के बदले मुझे दस PUPS मिल रहे हैं। यहाँ पे भी आप अपना दिमाग लगाओ, सोल PUPS की वैल्यू चौदह दिखा रहा है, एक सोल यानी डेढ़ सौ, डेढ़ सौ में मुझे दस मिल रहे हैं, दैट मीन्स कि ये सही है वैल्यू, ठीक है, ये करंट सही वैल्यू है, मुझे सही नंबर ऑफ टोकन मिल रहा है और ये असली PUPS है। इसी की जगह अगर मैं दस सोल डालता हूँ तो दस सोल के बदले मुझे नाइन्टी नाइन मिल रहे हैं, यानी ऑलमोस्ट हंड्रेड PUPS मिल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इसका मतलब क्या है कि जो PUPS मैं लेने वाला हूँ यहाँ पर सोल के बदले एक डालकर और यहाँ पर स्वैप को क्लिक कर दूंगा, अभी सोल पड़े नहीं है, यहाँ पर स्वैप पे क्लिक कर दोगे तो आपके पास PUPS आ जाएंगे। ये असल तरीका, इसके अलावा कोई वे नहीं है, ठीक, कोई वे नहीं। और ये क्रिप्टो एक फ्रेजाइल इंडस्ट्री है, नई इंडस्ट्री है, आपसे गलतियां हो सकती हैं, ठीक है। इसीलिए मैं कह रहा कि ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और आप अगर इस मार्केट में आए हो और आप डेस्क में चले जा रहे हो डायरेक्ट, बिना कुछ सीखे, बिना वीडियोज़ देखे, कई बार यूज़ किए, और कभी भी यूज़ करो तो पूरा फंड ना यूज़ करो। पहली जो टिप है सबसे इंपॉर्टेंट, आप अगर कहीं भी जाते हो यार, आप पूरा पैसा थोड़ी ना एक साथ लगा देते हो कहीं भी नई जगह पर। आप पहले सौ डॉलर डालो, आप एक डॉलर डालो, आप सीख जाओ, आपको पता चल जाए हाँ ये पफ सही लिया है, उसके बाद आप कोई भी चीज़ करो। अब let's move back to the question कि क्या PUPS के बारे में हो सकता है, क्या नहीं हो सकता। मुझे अभी भी लगता है इसका जो मार्केट कैप है वो बहुत अच्छा है। जो लोग अभी ले रहे हैं उन्हें बोनस में डिस्काउंट मिल रहा है, वो यहाँ पर ले सकते हैं। मेरे ख्याल से मैं तो अब पर्सनली उठा रहा हूँ, डीसीए कर रहा हूँ, जितना भाई हो पा रहा है सौ दो सौ डॉलर का मैं ले पा रहा हूँ, छोटा मोटा अमाउंट ले रहा हूँ, उतना पैसा मेरे पास अभी बचा नहीं है, जिस तरह की हालत है, पोर्टफोलियो डाउन है। तो कहीं ना कहीं स्पॉट के जो ALTCOINS हैं और यूएसडीटी भी स्टेबल खत्म हो रहा है लेते लेते। तो अगर हम बात करें तो मुझे लगता है इसका टारगेट ऑलमोस्ट तीन सौ चार सौ डॉलर आराम से होने वाला है। चौदह डॉलर पर अभी मिल रहा है तो ट्वेंटी एक्स का जो है एक तरह से सीधा सीधा मुनाफा हो सकता है। बात करते हैं बिटकॉइन के रिसेंट मूव की। जो रिसेंट मूव आया है बिटकॉइन में वो थोड़ा ओआई के इंक्रीज के साथ आया। बस ये एक चीज़ कंसर्निंग है, क्योंकि जितनी बार बिटकॉइन ऊपर जा रहा है उतनी बार लोग जो है धड़ल्ले से लॉन्ग कर रहे हैं। This is not a good thing. जब ऐसा होता है तो चीज़ उठ नहीं पाती सही से, तो मार्केट हर बार नीचे आ रही है उन लॉन्ग्स को गिराने के लिए। फियर एंड ग्रीड की बात करें तो न्यूट्रल है, बहुत अच्छी जगह है। और जो ओआई है वो बस कंसर्निंग होता है मेरे लिए और कुछ नहीं। फंडिंग रेट भी हेल्दी चल रहा, सब कुछ सही चल रहा मार्केट में। बस ये जो लॉन्ग करने वाले जो हर बात पे रेडी हो रहे हैं वो जब बेरिश होंगे, और उनको बेरिश करने का मतलब क्या था, यहाँ पे वो बेरिश हुए थे अच्छा खासा, उनको ट्रैप करके मार्केट ऊपर आ गई, अब दोबारा वहाँ जाएगी ही नहीं। जितना मैंने सीखा है मार्केट से उस तरीके की ही चीज़ करेगी। यहाँ पे ना आएगी तो उतना मैक्स पेन उन लोगों का बढ़ेगा जो लोग यहाँ पे शॉर्ट लेके बैठे हैं, जो यहाँ पर सोच रहे हैं कि भाई एसएल नहीं लेते हैं, एसएल नहीं लेते हैं, यहाँ एसएल नहीं लेते, एसएल नहीं, धीरे धीरे उनका पूरी पोजीशन लिक्विडेट हो जाएगी यहाँ कहीं पर, ठीक है। तो इसी तरीके की जो है गलतियाँ कई लोग करते हैं, मैं करता आया हूँ इसलिए मैं सीख रहा हूँ। मैं भी गलतियाँ करता हूँ, आज भी करता हूँ, तो इसीलिए मैं भी सीख रहा हूँ कहीं ना कहीं अपनी मिस्टेक से। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर दूसरी चीज़ों की, तो दूसरी चीज़ हमारे पास और भी है जिसकी बात मुझे करनी थी। Total three market cap, total three का मार्केट कैप की बात करें तो ALT Season जब आया था लास्ट टाइम, तो आप देखोगे यहाँ पर बिटकॉइन का डोमिनेंस नीचे चार्ट है और ऊपर है यहाँ पर altcoin का मार्केट कैप एक्सक्लूडिंग बिटकॉइन और इथेरियम, सॉरी बिटकॉइन बिटकॉइन और इथेरियम, ठीक। तो अगर हम देखें तो रिसेंट में जो इंक्रीज आया था टोटल मार्केट कैप में, जब आया था तो तब तब डोमिनेंस जो है लास्ट टाइम क्या कर रही थी, 67 से गिर के ऑलमोस्ट फोर्टी टू तक चली गई थी, ठीक है। ये वाला जो डाउनफॉल दिख रहा है, अगर मैं इसको ड्रॉ करके दिखाऊं तो ये जो मूव आया था ये नीचे का, ये मूव के दौरान देखो नोटिस करना कि इस मूव के दौरान मार्केट altcoin की कितनी ज़्यादा जंप मारी थी, ठीक है, नोटिस कर रहे हो इस मूव के दौरान। इनफैक्ट और नीचे और नीचे है यहाँ कहीं पर, और यहाँ कहीं पर बात करें तो यहाँ पे तो कुछ भी नहीं था यार, कितना नीचे था, ठीक है। यहाँ पर हम थे अराउंड आई गेस यहाँ पर हम लोग थे अराउंड 122 मिलियन, 122 मिलियन से मार्केट चली गई 900 मिलियन। दैट मीन्स कि altcoin का मार्केट कैप खुद ब खुद फोर एक्स फाइव एक्स हो गया, ठीक है, कहीं ना कहीं, या फिर आप मान लो सेवन एट एक्स हो गया, ठीक। तो अगर इस तरीके का मूव आता है बिटकॉइन की डोमिनेंस गिरने पे, तो आप सोचो यहाँ पे क्या हो सकता है। यहाँ भी कुछ उस तरह का स्ट्रक्चर बन रहा है, यहाँ पर भी कुछ वही चीज़ बन रही है। अगर मैं आपको दिखाऊं, ये देखो हम ना कहाँ पर है, हम इस तरीके के स्ट्रक्चर पे हैं रीटेस्ट करने के मूव पे, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर है, हम रीटेस्ट कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, पिछले एटीएच पर। अगर यहाँ देखें तो यही रीटेस्ट स्ट्रक्चर है। अगर हम बात करें यहाँ पर देखो हमने लिया था सपोर्ट, यहाँ फिर से हम सपोर्ट ले रहे हैं, कई हफ्तों से कई महीनों से ले रहे हैं। मेरा जो प्रेडिक्शन था आपको याद होगा बहुत अच्छे से, जब मैंने इथेरियम और altcoin की लास्ट अपडेट दी थी, मैंने बोला था कुछ हफ्ते हमें लग सकते हैं हाफिंग के बाद altcoin को, altcoin के सीजन आने में, ठीक है। तो उसका रीज़न क्या होता है, इथेरियम की कोई न्यूज़ आएगी, इथेरियम को ऊपर उठाएगी और उसी के साथ साथ altcoins जो है ऊपर भागेंगे, ठीक है। ऑल्ट्स की बात करें तो ऑल्ट्स मुझे बहुत बुलिश लग रहे हैं इस एरिया में बाय करने के लिए। कोई भी ऑल्ट में डिस्काउंट मिले, चाहे कोई भी हो, वो बॉन्क से ख़राब से ख़राब कॉइन हो, आप वहाँ पर ले सकते हो। मैं आपको बेस्ट बताता हूँ रिस्क टू रिवॉर्ड कौन सा अच्छा है। मेरे ख्याल से जो मैं बता रहा हूँ वो हमारे चैनल पे बहुत से लोगों ने लेके भी बैठे हैं, उसका नाम है ये, ये टोकन है वो, और उसका नाम ये है, नाम है E N A. E N A जो है वो रिसेंटली गया था वन पॉइंट वन डॉलर तक, और वो मूव ऑलमोस्ट होता है, मैंने आपको ये लॉन्ग की कॉल दी थी ई एन ए में, और ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट का मूव हमें मिला था लास्ट टाइम जब यहाँ आया था। अभी दोबारा हमारे ब्रेक इवन पे जो लोग चाहें वो पोजीशन बना सकते हैं, बट आप लोग को भी पता है, मुझे भी पता है, दोबारा कॉइन का उसी सपोर्ट पे आना थोड़ा सा रिस्की होता है सेकेंड टाइम, क्योंकि वो टूटने के चांसेस बढ़ जाते हैं सपोर्ट के। लेकिन जो मेरी थ्योरी थी वो अभी भी इंटैक्ट है कि भाई जो मार्केट है वो थोड़ी सी यहाँ पर ओवरसोल्ड लग रही है ई एन ए की। चार घंटे में बात कर लें, अगर हम यही डेल, डेली में बात कर लें तो डेली में भी काफ़ी ज़्यादा नीचे आ गया, मिडल से तो नीचे आ गया। चार घंटे में काफ़ी अच्छी चीज़ है। अच्छी चीज़ क्या है कि दोबारा हम उसी लेवल पे आए और आर एस आई का जो डाउनवर्ड ट्रेंड है वो थोड़ा सा नीचे आया है वैसे तो मेरे ख्याल से, लेकिन हम इसमें कुछ ना कुछ देख सकते हैं कि हमें एक घंटे में आ, कोई आर एस आई की बुलिश डाइवर्जेंस दिख जाए या कुछ उस तरीके की चीज़ होती हुई दिख जाए तो हमारे लिए बढ़िया है। जैसे यहाँ पर आर एस आई की बुलिश डाइवर्जेंस हमें बनती दिख रही है, ठीक है। तो इसलिए मुझे लगता है कि ये चीज़ थोड़ी सी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगी देखने के लिए लॉन्ग टर्म के लिए। हम ई एन ए को लॉन्ग टर्म देख रहे हैं, हम इसके बैक को छुएंगे भी नहीं। छूना इसलिए नहीं क्योंकि हमें बाइंग बहुत अच्छी मिल रही है, नब्बे से सत्तर सेंट के बीच में कहीं भी बाय करके बैठे हो, इसको होल्ड करो।
मिनिमम टारगेट पाँच डॉलर दस डॉलर आराम से होने वाला है ई एन ए का बुल मार्केट में, और ये चीज़ आपको बहुत फ़ायदा ला के देने वाली। इसी के साथ मेरा जो दूसरी बेट है वो PUPS रहने वाली है। उसके अलावा हमारे यहाँ पास यहाँ पर वू भी है, वो भी एक अच्छा टोकन है। उसके अलावा हमारे पास सुशी है, सुशी भी बढ़िया है और सुशी भी अच्छा खासा परफॉर्म कर सकता है, एक बार इसका टाइम आने दो बस, ठीक है। तो ये एक तरह की चीज़ हो गई। बाकी ओवरसोल्ड ये हो गया था उस दिन यहाँ पर डेली में, और मेरे ख्याल से रून जो है वो भी एक बहुत बढ़िया मोमेंटम आपको दे रहा है। अभी भी ये डेली में बहुत अच्छा क-, जो है सपोर्ट लेता दिख रहा है, इसमें भी बाइंग दोबारा से हो सकती है रून के अंदर, ठीक है। That is all from my side. I hope आपको बहुत कुछ सीखने को मिला। I will see you guys in the next video. Till then bye bye.